चलिए मिल गया। देखिए लास्ट क्लास में हमने एक बहुत ही सिंपल सा चैप्टर स्टार्ट किया था, दैट इज आपका right issue. और right issue में हमने कॉन्सेप्ट मेन समझना था कि भैया right issue होता क्या है। Right issue की जनरल एंट्री की बात करें तो एग्जैक्टली एकदम सेम था जैसे कि किसका, जैसे कि हम किया करते थे कौन से वाला, शेयर इशू का, ठीक है। इसके अंदर फिर हमने आगे चल के क्या देखा सर, कुछ एक क्वेश्चंस देखे और उसका प्रैक्टिकल हमने करके देख लिया था। आगे एक और क्वेश्चन देखा, फिर बोनस इशू, बोनस भी मैंने बताया था गिफ्ट होता है, फ्री का शेयर होता है, इसके सोर्सेज क्या है, बोनस इशू के कंडीशंस क्या-क्या होते हैं कि फुल्ली पेड अप होना चाहिए, पार्टली पेड अप होना चाहिए। लास्ट वाली क्लास अगर आप देखोगे तो क्लियर हो जाएगा इशू करने के क्या-क्या हमारे 63 के अंदर कंडीशंस हैं। अब हम आगे चलेंगे सर, बोनस इशू के बाद अब हम कुछ क्वेश्चंस करेंगे और पहले क्वेश्चंस करने से पहले हम कुछ बेसिक्स जनरल एंट्री देख लें। ये तो किसी काम का नहीं है, गलत स्लाइड लग गया ये तो। चलिए सबसे पहले point number one, bonus share, note bonus share. Sir मैंने कितने टाइप का बताया था, आपको याद है कितने टाइप का होता है bonus share? दो। एक तो हम पार्टली पेड अप को फुल्ली पेड अप बनाते हैं और एक फुल्ली ही रहता है। तो पहले हम देख लेते हैं फुल्ली पेड अप वाला जो देते हैं, पेड अप वाला, फुल्ली पेड अप। अगर हम फुल्ली पेड अप की जनरल एंट्री समझें तो बहुत सिंपल जर्नल एंट्री है, इधर कर देते हैं इसको थोड़ा, डिलीट। देखते हैं सर फुल्ली पेड अप, और मान लेते हैं एग्जाम्पल, एग्जाम्पल समझिए, एग्जाम्पल पहले करा देता हूँ फिर मैं समझाऊँगा तो ज़्यादा समझ में आएगा, है ना आपको। तो एग्जाम्पल में लिखा मैंने कि कंपनी ने इशू कर रखे हैं, issue ten thousand equity share. Now company decided या बीओडी डिसाइडेड, बीओडी क्या होता है, board of director decided bonus share One share for every five share. तो ऐसे सिचुएशन में सबसे पहले क्या करना चाहिए बताओ? सबसे पहले नंबर वन, हमें नंबर निकालना पड़ेगा, नंबर ऑफ शेयर। तो नंबर ऑफ शेयर्स कितने आएंगे सर? दस हजार और डिवाइडेड बाय पाँच और इनटू में वन, तो ये आ गए दो हजार। कितने आ गए? दो हजार शेयर आ गए, ठीक है ना। अब हमने bonus share देना है दो हजार शेयर। आगे बढ़ते हैं सर, सबसे पहले bonus share दोगे तो पैसा कहाँ से लाओगे? पैसे के लिए यानी इसका सोर्स क्या होगा साहब? पैसा और सोर्स कहाँ से? नंबर वन, आप सबसे पहले इसके लिए प्रायोरिटी यूज करोगे सी आर आर। मैं उसी सीक्वेंस में लिख रहा हूं, सबसे पहले यूज करना है सी आर आर, क्योंकि सी आर आर कहीं यूज नहीं किया जा सकता सिवाय bonus share. अभी हम आगे आएंगे ना थोड़ी देर बाद, एक न्यू चैप्टर भी स्टार्ट कर ही लेंगे आज, तो उसके अंदर आपको समझ में आएगा, ठीक है। नंबर दो, अब पैसे बच गए तो इसके बाद आप करो सिक्योरिटी प्रीमियम। नंबर थ्री, इसके बाद आप करो फ्री रिजर्व। बस इतना ही लिखना है। फ्री रिजर्व में सब कुछ आ गया, जनरल रिजर्व, कैपिटल रिजर्व, जो ट्वेल्थ क्लास में आपने रिजर्व एंड सरप्लस में नोट पढ़ा है वो सब कुछ आ चुका है इसमें, ठीक है ना। एक बैलेंस शीट की मैं अलग से वीडियो डालूंगा, आप सबको ही भेजूंगा, वो ट्वेल्थ फर्स्ट ईयर के ही डाल दूंगा या आपका जो भी रहता है उसको देख के आना है, क्योंकि मैं बैलेंस शीट सिर्फ बैलेंस शीट वाले चैप्टर में कराऊंगा, उससे पहले आपको थोड़ा याद होना चाहिए बनाने का तरीका, करेक्ट। तो चलिए सर, यानी सर यहां से पैसे हैं, लेकिन हमारे सवाल में तो सर कुछ भी नहीं बोला, हमारे सवाल में तो बोला ही नहीं कि हमारे पास है क्या और इस्तेमाल कहाँ से करेंगे, क्योंकि इनको इस्तेमाल करने के लिए पहले से होना भी तो चाहिए। चलो एक छोटी सी बात बताना, ये बैलेंस शीट में कहाँ किस साइड में आता है? बैलेंस शीट में किस साइड आता है? लाइबिलिटी साइड, ये तो क्लियर है। अब जब मैं इसको इस्तेमाल करूंगा तो यानी ये खत्म हो जाएगा, तो इसे डेबिट करेंगे। इसको जनरल एंट्री में कहाँ करने वाले हैं? डेबिट। मेरे वाले सवाल में कुछ भी नहीं बोला हुआ कि bonus share कहाँ से होगा नहीं होगा, तो आपको मानना है जब सवाल साइलेंट हो जाए, क्वेश्चन साइलेंट हो जाए, तो हमारे पास ये पड़ा हुआ रहता है हमेशा, क्या? फ्री रिजर्व। अगर मैं क्वेश्चंस में कह दूं कि जी मेरे पास पहले से ही, मैं थोड़ा सा एडिट कर रहा हूं क्वेश्चन में, कि मेरे पास सी आर आर पड़ा हुआ है, मान लेते हैं छह हजार, ठीक है, और सिक्योरिटी प्रीमियम पड़ा हुआ है तीन हजार और फ्री रिजर्व पड़ा हुआ है चालीस हजार।
एफआर का मतलब यहाँ पे फ्री रिजर्व है। तो सर अब तो तीनों ऐसे हैं जो कि कम भी है, कुछ ज़्यादा भी है। अब मुझे ज़रूरत कितने की है bonus share देने के लिए, क्योंकि नंबर ऑफ शेयर्स हमारे जब 2000 है तो 2000 और एक शेयर का फेस वैल्यू 10 है, तो हमें पैसे इंतजाम कितने करने पड़ेंगे, 20,000। अब 20,000 में देखा जाए तो फ्री रिजर्व में 40 हम डायरेक्ट ही कर सकते हैं, तो आप कर लोगे तो गलत नहीं है, वो भी सही माना जाएगा, लेकिन हम सीक्वेंस फॉलो करेंगे। पहले कितना, अगर सीआरआर है तो यूज करेंगे। अब बताओ सीआरआर यूज करने के लिए मैं इधर जनरल एंट्री करने जा रहा हूँ। सीआरआर यूज करूंगा तो मैं सीआरआर क्या होता है, capital redemption reserve. CRR account क्या करूं मैं, डेबिट यूज है कितना हमारे पास सर, 6000। लो जी यूज हो गया, किसी को इसमें दिक्कत। इसके बाद एसपी यूज कर लो, एसपी कितना है, एसपी अकाउंट डेबिट कितने करने हैं, लो जी ये भी यूज हो गया। इसके बाद हमें चाहिए 20,000, तो 6 3 9 ही हुए, तो आपका फ्री रिजर्व रिजर्व डेबिट कितने, 11,000, और टू में क्या आ जाएगा, टू बोनस इशू या bonus share, bonus issue डाल देते हैं, ठीक है। और ये आगे पूरे, इतना आसान जनरल एंट्री है ना इसका, जिसका कुछ कहना ही नहीं है। और बीइंग में क्या लिखोगे सर, बीइंग रिजर्व, आप सारे रिजर्व का नाम लिख दीजिएगा, capital redemption reserve, security reserve, use for making bonus issue. समझे बात आप? नॉइस आ रहा है सर, थोड़ा थोड़ा नॉइस आ रहा है। रोहित का कहना है सर थोड़ा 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 नॉइस आ रहा है। एक मिनट रुकिए फिर, और भी स्टूडेंट बता दीजिए, मेरे पास तो डीबी भी ठीक है, बता दीजिए फिर, नहीं तो चेक किया जाए। माइक के ऑप्शन में सब कुछ ऑन है, माइक का वॉल्यूम बढ़ा दिया गया और आप बोलते हैं तो डीबी कम कर देते हैं। नहीं सर नहीं आ रही, ओके क्लियर है, क्लियर है। मैंने एक थोड़ी सी सेटिंग छेड़खानी कर दी, अगर अभी भी दिक्कत आ जाए तो बता देना, ठीक है। पहले यहां तक बताओ, हर बच्चे को ये एंट्री कॉन्सेप्ट के साथ क्लियरिटी होना चाहिए, रटने वाला काम नहीं होना चाहिए कि सर ये डेबिट क्यों हुआ और क्यों हुआ, ठीक है। एक और एंट्री करने जा रहे हैं सर, सर एक और एंट्री कौन सी करोगे, अब करेंगे बोनस इशू और टू खत्म, इक्विटी शेयर कैपिटल, लो जी खत्म हो गया बोनस इशू। लेकिन जब मैं पढ़ाता हूँ ना, जब मैं बोलता हूँ कि बच्चों को, जब लास्ट में बच्चे पूछते हैं कि सर आ, मैं बोलता हूँ बोनस इशू कर लो, right issue कर लो, शेयर कैपिटल कर लो, तो बच्चा फिर सोचता है कि बोनस इशू एक चैप्टर तो है, बिल्कुल सोचना है, लेकिन आप भी समझ सकते हो कितना दम है इस चैप्टर में, दो ही एंट्री होना है, और ये एग्जामिनर कभी भी अकेला पूछेगा भी नहीं। क्या ये क्वेश्चन दस नंबर में पूछा जा सकता है? कोई लॉजिक नहीं बनता, वो किसी ना किसी क्वेश्चन रिडम्पशन ऑफ प्रेफरेंस शेयर के बीच में डाल देगा वो कि बोनस भी ऑल्सो इशू कर रहा है, बीइंग bonus share इशूड कितने का सर? ट्वेंटी थाउजेंड। ये तो पहला केस हो गया हमारा जब फुल्ली पेड हो। दूसरा केस कौन सा बताया था? जब हम पार्टली पेड को फुल्ली पेड बनाएंगे, ठीक है ना, मैं दूसरे पेज पे कर दूंगा। यहां तक हर बच्चे को क्लियर है। अब दूसरा केस है सर व्हेन पार्टली पेड को हम क्या बनाएं, फुल्ली पेड। दूसरा केस होगा व्हेन पार्टली पेड को क्या बना ले हम, फुल्ली पेड, जब पार्टली पेड हो। तो रूल bonus share का पहला यही कहता है। क्या रूल कहता है सर कि भैया पार्टली पेड अप शेयर्स आप इशू ही नहीं कर सकते। पहला कंडीशन, क्या कंडीशन कहता है कि bonus share issue existing और ऑलवेज फुल्ली पेड अप, और कहाँ गया, यहाँ पे था ना, ये रहा, source making partly paid up, नहीं नहीं नहीं, कहीं तो था, हमने पढ़ा था, चलो अभी दिख नहीं रहा। बाकी पार्टली पेड अप कभी भी नहीं हो सकता, ये ऑलवेज कौन सा होना चाहिए, फुल्ली पेड अप। ये रहा, the partly paid up share if any outstanding dated allotment must be, must be का मतलब भैया करना पड़ेगा, चाहे कुछ भी कर लो, मेड फुल्ली पेड अप, उसको क्या करना पड़ेगा, फुल्ली पेड अप करना पड़ेगा। तो चलिए एक एग्जांपल ले लेते हैं। हमारा <clears throat> एग्जाम्पल बुक में दो ही क्वेश्चन थे तो मैं अपने एग्जाम्पल ले रहा हूं। हमने इशू कर रखे हैं दस हजार शेयर, दस रुपए का है, दो रुपए, छह रुपए, दो रुपए, ये वाला जो है ये नहीं दिया, ठीक है। कंपनी ने डिसाइड बोनस इशू, सर कितने sir, two share for every five share. समझ में आया क्वेश्चन क्या है? अब यहां पे पंगा ये आ गया सर बोनस तो हम दे देंगे, नंबर भी निकाल लेंगे, लेकिन प्रॉब्लम ये आ गया सर ये पार्टली पेड अप है। अब हम सबसे पहले नंबर निकाल लें तो सर नंबर क्या आएगा, नंबर निकालेंगे तो हम आएगा हमारा दस हजार और डिवाइडेड बाय फाइव और इंटू में टू, दैट इज हमारा कितने आ गए चार हजार आ गया, ठीक है ना। ये तो बोनस देना है हमें। अब बोनस के लिए हमें सोर्स की बात करें तो अभी बताया कि भैया सोर्स जो यूज होगा वो दो तरीके के अब सोर्स हो गए, हमें दो तरीके के सोचने पड़ेंगे। एक पार्टली वाले के लिए हम सिर्फ और सिर्फ number one free reserve use कर सकते हैं, और दूसरा हम यूज कर सकते हैं सिक्योरिटी प्रीमियम, ठीक है। नहीं, सिक्योरिटी प्रीमियम मना कर दिया था, हाँ, बस फ्री रिजर्व, और बाकी के जितने थे सीआरआर और एसपी, और इसके लिए तो सब, यानी जो हमारा ये चार हजार शेयर इशू करेंगे ना, तो इसके लिए तो हमारे पास आज़ादी है, जो मर्जी यूज कर लो। लेकिन जो पार्टली पेड अप है उसके लिए क्या यूज करेंगे, फ्री रिजर्व या एनी इस तरीके का रिजर्व जो कि हमारे लिए हो। देखो यहाँ पे नोट में भी देखा था हमने कि security premium account and capital reserve account can not be utilise to making fully paid up partly shares की, ये बात याद रखना है। और ये छोटी छोटी बातें हैं लेकिन बच्चा एग्जाम में गलती कर देता है। अब जनरल एंट्री देखो, पहले जनरल एंट्री हम फुल्ली पेड अप करेंगे तो फाइनल कॉल मांग ले, तो share final call to equity share capital, ये लो, ये जी फाइनल कॉल की एंट्री हो गई। कितने हो गए, दो इंटू में दस हजार यानी बीस हजार। अब मैं मान लेता हूं मेरे पास भरपूर मात्रा में फ्री रिजर्व है, ठीक है, तो मैं करूंगा फ्री रिजर्व बैंक की जगह पे टू शेयर फर्स्ट कॉल, इसका एक सिंगल एंट्री भी कर सकते हो, free reserve to equity share capital. पहले तो ये एंट्री देख लो, इस एंट्री में किसी बच्चे को डाउट, लेकिन बीइंग क्या लिखोगे सर, हमने बोनस बना दिया है, पार्टली पेड अप लिख ही देता हूं, बीइंग लिखूंगा मैं partly paid up share making fully paid up by fully paid up by bonus, by way of bonus, by way of bonus, correct है सर, ठीक है। अच्छा मैंने फर्स्ट लिख दिया है, हाँ चलो मैं फर्स्ट लिख दिया, मैं फाइनल ऊपर लिखा है तो हम यहाँ फाइनल ही लिखेंगे, ठीक है, क्लियर है। अब ये तो हो गया पार्टली, अब जाके बोनस इशू कर सकते हैं, अब बोनस इशू करेंगे तो सर बोनस इशू करो तो क्या करेंगे बोनस इशू करने के लिए, अब हमारे पास फ्री रिजर्व में मैंने बोला बहुत पैसा है, टू बोनस इशू, सर कैसे निकालोगे सर? चार हजार निकाला है ना, और इंटू दस। कभी भी ऐसा नहीं होगा कि मैं अभी छः रुपये ले लूंगा बाद में चार, क्योंकि फ्री का शेयर तो पूरा ही देना है। इसके बाद फ्री रिजर्व के बाद बोनस इशू आगे आ जाएगा हमारा बोनस इशू। कई bonus share भी लिख देते हैं, बोनस इशू भी लिख देते हैं। To equity share capital, to equity share capital. अब कुछ बच्चे कहते हैं सर आप तो बीइंग लिखवाते नहीं। बीइंग भाई लिखा हुआ है, पहली एंट्री में जब करते हैं तो हम लिख चुके होते हैं, तो उसमें टाइम ज़्यादा लगता है, आपको टॉपिक भी जल्दी जल्दी कराना है, तो फिर इसलिए मैं बीइंग इग्नोर कर देता हूँ। आपको मेन एंट्री समझ में आना चाहिए। बताइए क्लियर है? अब एक क्वेश्चन हो जाए, है ना। यहां तक सभी बच्चों को क्लियर है? जितने बच्चे लाइव क्लास में बता दीजिए सर यस सर क्लियर है, तो आगे बढ़ जाए। और इस चैप्टर का कोई लेना देना नहीं है लगभग पिछले चैप्टर से, इतना ज्यादा नहीं है बोनस का लेना देना। हाँ right issue का तो आ जाता है। चलिए बच्चे कह रहे हैं सर क्लियर है, आगे बढ़ जाइए। ओके, तो आपके लिए एक बड़ा ही सिंपल सा सवाल, देखने में बड़ा जरूर है, अभी मैंने भी नहीं पढ़ा क्या कहना चाह रहा है, सिर्फ एक ही क्वेश्चन लगा इसमें। चलो दो ही क्वेश्चन है, एक दो क्वेश्चन है, ये करके फिर हम रिडम्पशन पे आ जाएंगे, ठीक है ना। कहता है Divya limited has accumulated large profit in the reserve account, मतलब हमारे पास ना बहुत सारा एक्यूमुलेटेड प्रॉफिट है। The board of director decide utilize part of reserve in order to make capital properly आपका representative of the financial position. मतलब डायरेक्टर ने बोला भैया जो भी हमारे पास रिजर्व रिजर्व है उसका इस्तेमाल हम करेंगे। The paid up share capital of the company आठ लाख कंसिस्टिंग आपका जो आठ लाख पेड अप यानी रुपया जो मिला हमें आठ लाख मिला, जिसके पचास हजार शेयर है और हाँ और equity share ten rupees each fully paid up and पचास हजार इक्विटी टेन रुपीज ईच छह रुपए पेड अप। यानी भैया जो ये आठ लाख का हिसाब किताब है हम समझा देते हैं कैसे बना। एक तो पचास हजार शेयर हमारा ये था जिसके बदले आपने दस रुपए दे रखे हैं, यानी ये पांच लाख रुपए, और एक पचास हजार शेयर और भी हैं जिसके बदले आपने मात्र छह लाख दे रखे हैं, दैट इज तीन लाख, इसको मिला के आपके आठ लाख रुपए हमारे पास आ चुके हैं। कहानी ये है यहाँ पे।
समझे? आगे क्या कहता है question continue, the director decided issue one fully paid up share at a premium पांच, sorry at a premium of five for every paid up share held to make partly paid up share fully paid up. कहने का मतलब है भैया जिसके पास पांच शेयर है उसको हम एक शेयर दे देंगे। मैं दोबारा रीड कर दूं, the director decide issue one fully paid up bonus share at a premium, premium का पता नहीं, आगे देख लेंगे, five for every paid up share held to make partly paid up fully paid up. कहता है भैया जो पार्टली पेड अप था उसको फुल्ली पेड अप भी बनाना आपकी जिम्मेदारी बनती है। तो वैसे भी हमें पता है अगर ये लाइन नहीं भी कहता तो हम वैसे भी फुल्ली पेड अप उसको बना लेते हैं, क्योंकि लॉ तो यही कहता है कि भैया पहले फुल्ली पेड अप बनाओ। At the date of allotment bonus share the market value of the above equity share चौबीस रुपए। तो हमारे मार्केट में शेयर कितने का? चौबीस। Assume that the scheme of accept and the all large formalities gone through the pass necessary journal entry showing two type of bonus issue. अब अब दो तरीके के हो गए ना बोनस इशू, एक तो fully paid up, partly paid up और वो, यानी यहाँ पे जो शेयर इशू करने की कोशिश कर रहे हैं मार्केट प्राइस कितने का है? चौबीस, यानी ये प्रीमियम। वैसे मैं कंसेप्चुअली लॉ के हिसाब से देखूं जब bonus share इशू किया जा रहा है तो प्रीमियम पे होना नहीं चाहिए, क्योंकि जब मैं फ्री के शेयर दे रहा हूं तो मैं काहे बात का प्रीमियम लूं तुमसे, फ्री का तो फेस वैल्यू पे होना चाहिए। वो कह दिया तो मैं इसके आंसर को थोड़े बुक के आंसर से ना मैं करेक्ट करके करूंगा, उस चीज का ध्यान रखिएगा। हमेशा bonus share जो इशू होगा वो ऑलवेज हमारे हमेशा एट पार होगा, एट प्रीमियम पे कभी भी bonus share इशू नहीं होगा। बाकी बुक वाले बता दूंगा कि अगर प्रीमियम पे एग्जाम में पूछ लेते हैं तो प्रीमियम को कैसे टेक केयर करना है नॉर्मल तरीके से, ठीक है। तो सबसे पहले हम पार्टली पेड अप वाले के लिए बारे में सोचें, सबसे पहले हम पार्टली पेड अप के बारे में सोचें, पार्टली पेड अप के बारे में, ठीक है। पार्टली पेड अप हमारे पास ये है, देखो छह तो आगे चार रुपए मंगाने हैं, तो चार रुपए मंगाने के लिए मैं क्या करूंगा, share final call to equity share capital, तो कितने रुपए हो जाएंगे, दो लाख। सर कैसे लिख लिया आपने दो लाख, छह था चार। इसके बाद रिजर्व, फ्री रिजर्व कह लो, टू शेयर फाइनल, ठीक है। यहां पे बोनस शब्द का इस्तेमाल नहीं हो रहा, लेकिन वो बोनस है।
समझे आप? यहाँ पे बोनस शब्द का कई बार कर भी देते हैं, फाइनल कॉल की जगह पे बोनस शब्द का भी यू, वर्ड यूज कर लेते हैं, ठीक है। ये दो एंट्री क्लियर, किसी को दिक्कत? अब हम बोनस इशू करेंगे तो हमारे पास टोटल नंबर ऑफ शेयर्स की बात करें ना, तो अगर मैं नंबर फाइंड करने जाऊँ तो हमारे पास एक लाख शेयर है और हमने बोला हर पाँच के बदले एक देंगे, तो डिवाइडेड बाय पाँच इंटू में एक, तो दैट इज हम बीस हज़ार शेयर बोनस देने वाले हैं। तो बोनस देने के लिए पहले हम जनरल रिजर्व यूज कर लें या reserve account debit to bonus issue, that is number बीस हजार निकला है और एक शेयर दस का है। हालाँकि क्वेश्चन जो है वो कह रहा है कि चौबीस रुपये मार्केट प्राइस है, आप प्रीमियम पे इशू करो, लेकिन लॉजिकली प्रीमियम पे नहीं होता। बुक वालों ने चौबीस पे कर रखा होगा, लेकिन हम चौबीस पे ना करके हम सिंपली कर रहे हैं दस पे, ठीक है ना। तो इस पर टेंशन मत लीजिएगा, ये आंसर मेरे अकॉर्डिंग करेक्ट होना चाहिए, ठीक है। लेग आ रहा है अभी, बस बस खत्म करके फिर दोबारा क्लास स्लाइड चालू करेंगे। इसके बाद क्या होगा हमारा sir, bonus share to equity share capital. बताइए, ये आपका खत्म क्वेश्चन देखो, इतना बड़ा आंसर इतना था, ठीक है। हाँ, इसमें बैलेंस शीट बनाने को कई बार आ जाता है, वो तो है नहीं। बुक में दिखाओ क्या प्रीमियम लिया नहीं लिया, मैं देख लेता हूँ। कितने, चौदह रुपए, पाँच रुपए प्रीमियम लिया है।
ठीक है, लिखिए। बुक के अंदर थोड़े से आंसर्स आपके चेंज होंगे, बट आप इस आंसर को करिए। बुक के अंदर क्या करा हुआ है कि सबसे पहले बोनस इशू जो किया हुआ है सिर्फ एक इस वाले को किया था फुल्ली पेड अप, क्योंकि यहाँ पे एक लाइन कहता है कि इशू फुल्ली पेड अप, कितने इशू कितने का नहीं, तो थोड़ा सा ये क्वेश्चंस को करेक्ट होना चाहिए, उसके अकॉर्डिंग होना चाहिए। क्वेश्चंस के आंसर जो है उसके अकॉर्डिंग अगर मैं आपको क्वेश्चंस को बताऊँ तो उनका जो आंसर उन्होंने दिया है वो कह रहे हैं कि भैया पाँच रुपए का तो प्रीमियम होगा और हम वन इस टू वन के bonus share इशू करने वाले हैं, मतलब पचास हज़ार वाले को पचास हज़ार bonus share देने की तैयारी है, बट आप इसको मान के चलिएगा कॉन्सेप्ट वाइज। बाकी टेन ईयर में काफ़ी क्वेश्चंस मिल जाएंगे तो वो कर लेंगे, ऐसा ही रहेगा, बस एक क्वेश्चन ये थोड़ा सा कुछ भी मान लो। bonus share कैसे निकालते हैं एक बार फिर बता दो। bonus share के अंदर बोला जाता है कि एक कितने शेयर के बदले हैं, तो पहले टोटल नंबर ऑफ शेयर्स लेते हैं। मैंने बोला पांच के बदले एक मिलेगा तो डिवाइड बाय पांच इंटू में वन, पांच के बदले दो मिलेगा तो डिवाइड बाय पांच इंटू में टू कर देंगे बोनस निकालने के लिए। ठीक है, अभी बोनस शेयर्स आगे और भी आएगा, किसके अंदर आएगा सर bonus share आगे और आ, जिसके अंदर आपका रेशियो के अंदर देगा बोनस, वो one is to two, two is to one, तो वो भी हम करेंगे। तो अभी फिलहाल के लिए बेसिक बेसिक एंट्री में किसी बच्चे को डाउट, किसी को डाउट है? बुक के अंदर कई बार ऐसा भी होता है जैसे share final call to equity share किया है तो वो क्या करते हैं रिजर्व टू शेयर आपका एक bonus share कर देते हैं इस तरीके से वो, ठीक है, रिजर्व टू bonus share और bonus share को फिर एक बार एंट्री मार देते हैं। बाकी आप ये भी कर सकते हो, बीइंग में लिखोगे आप। नौ पचास ऐसा हो गया ना, पांच लाख bonus share और ढाई लाख, और ढाई लाख रुपए वहां से लिया पांच रुपए के हिसाब से, प्रीमियम वगैरह सब ले लिया ना, फुल्ली को दे रहे हैं।
किसकी कर तो दिया ये bonus share है ना, ये फुल्ली वाले हैं ना, ये ये पार्टली पेड अप है, दोनों मिला के एक लाख शेयर हो गए। और मेरा यहाँ पे मानना है ये पाँच रुपये एट अ प्रीमियम ऑफ पाँच every fully paid share held. अब यहाँ पे ये भी नहीं बताया make partly paid up fully, every जितने फुल्ली पेड अप है उसके बदले। तो यहाँ पे सवाल में ये बोलना चाहिए था किस डेट पे fully paid up, fully paid up तो हमने किया, अब ये हो गया है। अगर क्वेश्चन में ये कहता कि भाई फुल्ली पेड अप जो पहले से है, आप बोनस इशू सिर्फ उसी को करना चाहते हो जो कि फुल्ली पेड अप बिफोर आपका ये, तो उसके अकॉर्डिंगली थोड़ा सा इसमें मिसकम्युनिकेशन है, आप इसको इस तरीके से कर सकते हो। मैंने बता दिया, नहीं तो बुक के आंसर्स की अगर मैं बात करूं तो बुक का भी बता देता हूं आपको। बुक वालों ने क्या करा कि भैया हमारे पचास हज़ार शेयर फुल्ली पेड अप थे, हर शेयर के बदले एक शेयर दे देंगे, तो बोनस हमारा आ जाएगा कितना सर, पचास हज़ार और पाँच रुपये का प्रीमियम हो गया, तो पचास हज़ार इंटू में आपका पाँच रुपये, तो देखा जाए पाँच लाख रुपए ये चाहिए और ढाई लाख रुपए ये चाहिए, तो साढ़े सात लाख रुपए बुक वालों ने क्या कहा कि हमें भैया इसमें चाहिए, और दो लाख रुपए पुराने पार्टली पेड अप वाले में चाहिए, तो इस तरीके से इन्होंने नौ लाख रुपए का प्रीमियम बना के आगे कर दिया है। ठीक है, तो bonus share का यहाँ पे हम अब देखना आगे कितने क्वेश्चन और है bonus share में, दो है तीन है, दिखाओ एक बार। बैलेंस शीट आ रहा है ना अभी इसमें आठ। चलो और भी क्वेश्चंस करेंगे bonus share का, क्योंकि अभी डिस्प्ले पे तो है नहीं।